जैसे ये शिवलिंग आपने बनाया बालूरेत का मिट्टी का जो शिवलिंग का निर्मान करा है उस शिवलिंग का निर्मान करने के बाद में आपके मध्ध में जो आप शिवलिंग बनाते हो घर के अंदर हॉल में या मंदिर में तो उपर को उन्दी वगर लगी हो पंखा ल शंकर का अखंड सुभागे देने का फुलेरा होता है जिसको माता पार्वती जी उमा का त्याइनी देवियों ने इसका स्मर्ण लिए कि एक गोल होता है जिस तरहसे भी बनाना पर शिवजी के उपर नीचे शंकर बभवान होते हैं यह थोड़ा उंचा जिससे पूजन के अराम से हो जाए इसको बभवान जिससे पन्जला धारी लगाते हैं उसी तरहसे इस फुलेरे को लगा जाए तो इस फुलेरे में आही ना घृए पत्तियों को भी लगाना चाहिए माला के साथ में कोई आम की पत्ति हुई और शोफ की पत्तियां हुई उसका भी स्मर्ण है मारा उसका भी स्मर्ण है जैसे बगवान मतेव अधिव महादेव का श्रीलिंग का दर्षन हो गया है अरे जुनके तो बोलो हो गया है और जितने लोग आसखा पर सुन जाएं जितने लोग फेस्बूट पर सुन रहा है अगर आपके स्मर्ण में खुलेरा नहीं हो उसका दर्षन अवश्च करिये लिए श्यूं अंदिर में अगर जला धारी में लगी हुई है तो जला धारी से फूल बान तर नीचे कियो लटकाना चाहिए पर लटकाना चाहिए खुलेरा बनाना चाहिए साथ फल हैं फुलेरा कितने फल हैं साथ ज्यान दीजियेगा पहला फुलेरा जो नादी बरत करती आती है और बरत कर्म उसका चलता रेता है उस बरत कर्म के अंतरगर मान लो किसी कारण रश बिमानी में कोई गमी के अंतरगर कोई सुतक शावड़ के अंतरगर अगर नादी पूजन नहीं करता ही पूजन नहीं करता ही और उसमें केवल पुलेरे का दर्शन ही कर लिया है पलंप और पड़ी पड़ी में पुलेरे का दर्शन कर लिया है तो नाड़ी को हरताली का तीज के बरत का फल प्राप्ट हो जाए साथ फल है भगवान शंकर के हरताली का तीज के पुलेरे का पहला फल ब्रत काम दूसरा यदि कोई नावी आई और उसके संतान नहीं दस साल, आट साल, पाँच साल, छेस साल, साथ साल, बारा साल, पंदरा साल हो गए उस फुलोरे फुलेरे का मातर इस्मर्ण करकर एक उस्त भी उसने दर हल्दी कुकुका लगाकर उस फुलेरे का टचकास्तर भगवन श्मर्ण के पामन चन्नों में लग दिया है और बिम्ति करकर गई है तो अगला फुलेरा वो खुद बंदाती है उसकी गोधी में संसान आही जाएगा अगला खुलेरा वो खुद बंदाईगी, के के जाएगी जी जी आगली बार खुलेरा मेरी तरक से बंदाईगी, मंदिर में खुलेरा मेरी तरक से लगणा, आगली बार चब तुम पूजार करो तो खुलेरा मेरी तरक से बंदाईगी, ये खुलेरे कामा, तीसरा, महराद, हम कोई दान, गवदान, हर्ताली का तीछ की किताब है आप है, जो लोग पढ़ते होंगे हर्ताली का तीछ की किताब, उसमें लिखा है, ब्राहमन देव को ये दान देना है, ऐसा दान देना है, अब कोई ज़ीव है, कोई साधर नहीं है, नहीं है किसी की कटे सिखी नहीं दे सकता तो क्या होता है तो कहां हम गवदान नहीं कर पाते हम सुनदान नहीं कर पाते हम बस्तरदान नहीं कर पाते हम मुद्रादान नहीं कर पाते हम अन्नदान नहीं कर पाते हम यह सारे दान अगर नहीं भी कर पाते है तो शिम्हा पुराण की कफ़ागती है तीसरा फल फुलेरे का है कि मात्र फुलेरे का दर्शन इस पर्श पर लेने से सारे धानों का पुन्न फल प्राप्तर हो जाता है ये तीसरा फल फुलेरे अब हाताली का तीच का फुलेरे का चोथा मात्व है पहली बार जो हर्ताली का तीच का अबरत करती है या हर्ताली का तीच का उज्यापन कर देती है या किसी कारणवस्ट शरीर एसा नहीं रहा कि बिना पानी के नहीं रह सकती तो दो बूंड अगर उन्हें पानी भी पी दिया है या कोई कारण बस एक कुछ गल्ती हो भी गई है तो मात्र फुलेरे का दर्शन कर लेने से वो गल्ती शंकत स्विकार करकर कुछ चमा कर देते हैं ये चतुर्त थाओ के लिए थुलेरे का अगला गणर करा गया मारा शिवसर्टर की वो हम ना काशी जा सकते हैं हम ना सूमनाग जा सकते हैं हम ना किसी स्थान पर जाकर एकांत में भगवान संसर का स्मर्ण कर सकते हैं मान लो हमें एकांत में बेटकर शिवक्ति करना है किसी मंदर में किसी दिवाले में जाकर बख्ति करना है तो फुलेरे का मात्र दर्शन करने से पूजन इसमर्ण करने से उस भक्ति का फल भी हमारे खाते में आ जाता है और फिर अगला आख्री का जो अर्णन किया गया है वो कहा गया कि पारवती में या गुफा में जाता भगवान का बजन करती थी शिव का समर्ण करती थी और फिर अपनी सहिलियों के साथ बेट कर शंकर का समर्ण करा जिसका फल पारवप्वी को मिला तो कहा हम ना किसी गुफा में प्रविश्ट कर सकते हैं ना हम किसी गुफा में या जंगन में जा सकते हैं इस फुलेरे के नीचे संकर बगवान की जब अर्चना करते हैं आरादना करते हैं हारदाली का तीज के दिम खुलेडे के नीचे हम बागान शिर्फ की पूजन करते हैं तो हमारा बन में किया गया भजन का फल ही हमको प्राप्र हो जाता है ऐसे खुलेडे कर से तीस कता कितार को पूरी होगी जम के बोले जड़ा उन्तीस पूर अर्टानि तुम रुका जी ने जेवरी शिनारत से कहा नारत अगर भूल वश्च बहुत ध्यां देना इस तका कर भूल वश्च मान लो किसी किया हर्काली का तीच का पूजन हो रहा है किसी मंदिर में हर्काली का तीच का इसमर्ण हो रहा है किसी मंदिर में हाटिली का गर्त हो रहा है और धूल वश्ट मान जो आप उस मंदिर के सामने से भी निकल गए और आपको उस मंदिर की आड़ती पूजन या अगरत अगरती धूपमती की कंद भी आपके शरी में चली जाती है तो श्यू महा पुराण की कथा करती है नारत शंकर भर्मान के सामने जब ये जीव जाता है तो जीव को शंकर के सामने जाकर दर्शन करने की जरुवत नहीं पड़ती शंकर उस जीव का दर्शन कर लेए शिव उसका दर्शन कर लेए झाल झाल झाल